हेलो दोस्तों, मैं हूं परविंदर और आज के इस video में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आप अपने बिजनेस के लिए social media post को कैसे इजीली डिज़ाइन कर सकते हैं, वो भी 10 से 15 मिनट के अंदर। तो चलिए बिना देरी के video को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप यहां पर देख सकते हैं, हम कंटेंट को रिसर्च करना सीखेंगे, आप कंपटीटर को कैसे रिसर्च करेंगे, आइडियाज़ को कैसे सिलेक्ट करना है, डिज़ाइन को कैसे देखना है। उसके बाद में आपको कंटेंट को प्रिपेयर करना है, आइडियाज़ को प्रिपेयर करना है और आपको जो कंटेंट है, जो हम इमेज के अंदर या फिर जो हमारी social media post है उसके अंदर यूज़ करेंगे, उस कंटेंट को हमें प्रिपेयर करना है और उसके बाद में हम उसको कैनवा के अंदर डिज़ाइन करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला स्टेप है हमारा कंटेंट को रिसर्च करना है। कंटेंट को रिसर्च करने के लिए सबसे बेस्ट प्लेटफॉर्म है, आप Instagram के ऊपर जाइए और जो भी आपका बिजनेस के अराउंड हैशटैग है, जैसे कि अगर मैं यहाँ पर सोलर का एग्जांपल लेता हूँ तो हम यहाँ पर सोलर सॉल्यूशन को सर्च कर सकते हैं, या फिर आप किसी कंपनी के हैशटैग को भी सर्च कर सकते हैं, जैसे कि टाटा सोलर है। इसी के साथ आप गूगल के ऊपर भी सर्च कर सकते हैं जो भी आपको रिक्वायरमेंट है। जैसे कि हम सोलर के अराउंड अगर सर्च करते हैं, सोलर social media post, जैसे हम सर्च करते हैं और उसके बाद में हमें इमेजेस के ऊपर आना है। जैसे हम सर्च करेंगे और इमेजेस के ऊपर आपको यहाँ पर आना है तो आपको काफ़ी सारी सोशल मीडिया की पोस्ट यहाँ पर दिखाई देंगी, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो आइडिया आप इजीली आप यहाँ से ले सकते हैं, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये भी काफ़ी अच्छी जो डिज़ाइन है वो यहाँ पर बना हुआ है, star saving your electricity, start saving your electricity. यहाँ पर स्पेलिंग की मिस्टेक आप यहाँ पर देख सकते हैं, टेम्पलेट है बेसिकली ये। तो ऐसे ही आपको और भी काफ़ी सारी यहाँ पर डिज़ाइन के आइडियाज़ आपको मिल जाएंगे। वहीं आप दूसरे अगर किसी भी तरह का आपका फाइनेंस का बिजनेस है, फाइनेंस social media post आप सर्च करेंगे और इमेज के ऊपर आएंगे तो यहाँ पर काफ़ी अच्छे अच्छे डिज़ाइन आपको मिल जाएंगे। दूसरा है, आप Instagram के ऊपर जा सकते हैं, जैसा कि मैंने अभी बताया, कोई भी आपका हैशटैग है वो आप यहाँ पर सर्च कर सकते हैं। आपको अलग-अलग लैंग्वेज लैंग्वेज के अंदर पोस्ट मिल जाएंगे। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो, ये हिंदी लैंग्वेज के अंदर काफ़ी अच्छी पोस्ट यहाँ पर बनी हुई, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। एकदम से क्लियर सारी चीज़ें यहाँ पर दिखाई दे रही हैं। यहाँ पर हेडलाइन है, इसी के साथ जो मैसेज वो देना चाहते हैं, जो चीज़ें वो देना चाहते हैं, सोलर पैनल 25 साल की वारंटी के साथ में और 5 साल की बैटरी और इन्वर्टर की वारंटी के साथ में आप यहाँ पर देख सकते हैं। फोटो यहाँ पर अच्छे से दिखाया हुआ है और जो हमारा बिजनेस एड्रेस वगैरह है वो भी यहाँ पर प्रॉपरली दिखाया हुआ है। इसी के साथ अगर आपको इन्फॉर्मेशन पोस्ट बनानी है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, इन्फॉर्मेशन टाइप की पोस्ट भी आपको यहाँ पर काफ़ी मिलेंगी। जैसा कि अगर हम यहाँ पर एक कोट्स टाइप की पोस्ट आप यहाँ पर देख सकते हैं और सिंपल इन्फॉर्मेशन की पोस्ट आप यहाँ पर देख सकते हैं और, और भी काफ़ी सारी तरह की पोस्ट आपको यहाँ पर दिखाई देंगी। ये देखिए काफ़ी इंटरेस्टिंग यहाँ पर पोस्ट है।
Producing electricity from solar energy is cheaper than electricity bills. आप यहाँ पर देख सकते हैं एक कंपैरिजन यहाँ पर दिखाया हुआ है। तो इसी टाइप की पोस्ट आप भी अपने लिए बना सकते हो। अब यहाँ पर हमने इन पोस्ट को देख लिया कि कैसे हमें रिसर्च करना है। Instagram या फिर आप गूगल से आपको आइडिया मिल जाएगा, या फिर जो आपके कंपटीटर हैं, जो भी टॉप कंपटीटर हैं नेशनल लेवल के ऊपर या फिर इंटरनेशनल लेवल के ऊपर, जैसे कि मान लीजिए अगर आप फाइनेंस के अंदर काम करते हैं फिर सोलर के अंदर काम करते हैं, तो आपको नेशनल की बजाय आप इंटरनेशनल लेवल के ऊपर जो सोलर की कंपनीज़ हैं या फिर किसी दूसरी कंट्री के अंदर है, तो उनसे भी आप आइडियाज़ ले सकते हैं कि वो किस टाइप की पोस्ट यहाँ पर बना रहे हैं। social media post आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो आपको एक अच्छा आइडिया यहाँ पर मिल जाएगा, एक अच्छे डिज़ाइन का आइडिया यहाँ पर हो जाएगा। अब यहाँ पर हमें क्या करना है, जो भी हमारे आइडियाज़ हैं उनको आपको सिलेक्ट करना है। जैसे कि मान लीजिए हम किसी भी तरह का अगर हम इमेज बनाना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, आइडिया को देखना है, उसके बाद में उस आइडिया को आपको, उस इमेज को आपको समझना है। आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर जो फोकस है वो हमारा जो जो सोलर सिस्टम है टेन किलोवाट उसके ऊपर सबसे ज़्यादा फोकस है, और हमारा जो प्राइसिंग है उसके ऊपर यहाँ पर फोकस आप यहाँ पर देख सकते हैं। और यहाँ पर जो आप काफ़ी चीज़ें यहाँ पर देख सकते हैं, जो इन्फॉर्मेशन है वो सारी चीज़ें आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो इसी टाइप से आपको भी जो बेसिकली जो इन्फॉर्मेशन है वो आपको प्रिपेयर करनी है, जो कि हमारे नेक्स्ट स्टेप के अंदर आएगी। आपको कंटेंट को प्रिपेयर करना है और आइडिया को प्रिपेयर करना है। अब यहाँ पर आपको तीन सबसे ज़रूरी चीज़ें हैं। एक तो हमारी मेन हेडिंग होगी, आपकी कोई भी मेन हेडिंग हो सकती है, जैसे कि आप सोलर लगवाइए या फिर किसी भी टाइप की आप मेन हेडिंग ले सकते हैं। उसी के साथ आपको एक से दो लाइन के अंदर जो भी आप प्रोडक्ट या फिर आप सर्विस आप देना चाहते हैं वो आपको डिफाइन करनी है। उसके जो क्लियर जो पेन पॉइंट है उनको आप डिफाइन कर सकते हो। जैसे कि अगर सोलर का एग्जांपल लें, इलेक्ट्रिसिटी बिल को कम कीजिए या फिर इलेक्ट्रिसिटी बिल बचाइए, इस टाइप से जो हमारा पेन पॉइंट है वो यहाँ पर बन जाएगा। और वारंटी का हम इंक्लूड कर सकते हैं। इसी के साथ में जो कॉल टू एक्शन है कि आज ही सोलर लगवाइए, तो इस टाइप का आप कॉल टू एक्शन ले सकते हैं, या फिर ये ऑफर लिमिटेड समय के लिए है, इस टाइप का आप कॉल टू एक्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। बेसिकली आप किसी भी इमेज के अंदर देखेंगे तो आपको सिंपल ये तीन फैक्टर आपको दिखाई देंगे, आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसी के साथ आप ChatGPT का भी यूज़ कर सकते हैं सोलर की पोस्ट को बनाने के लिए। यहाँ पर मैंने एक ये जो प्रॉम्प्ट है वो यहाँ पर लिखा है, और जैसे ही मैं इसको टाइप करूँगा तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो हमारा कंटेंट है, ये हमारी हेडलाइन है, ये हमारा एक सिंपल टाइप का जो कंटेंट है वो यहाँ पर प्रिपेयर हो जाएगा। जैसे कि अगर हम ये देखें, empower your business with solar, enhance your business efficiency and savings with solar, आप यहाँ पर देख सकते हैं। डिस्कवर कमर्शियल सोलर नाउ, ये मैंने काफ़ी ट्राई किया, आप यहाँ पर देख सकते हैं। जो स्टार्टिंग के अंदर मैंने ट्राई किया था तो यहाँ पर काफ़ी जो बड़े डिस्क्रिप्शन है वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। Power up your business with solar, boost your company sustainability and reduce operating cost with commercial solar solution, join the green revolution today.
Schedule a site assignment assessment today. तो आप इस टाइप के भी आप यूज़ कर सकते हो। और अगर आप देखेंगे जो ये प्रॉम्प्ट है ये मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर डाल दूंगा, आप इसको यूज़ कर सकते हैं। सिर्फ आपको जो आपका बिज़नेस है वो यहाँ पर चेंज करना है, जो भी जिस भी तरह का आपका बिज़नेस है वो आप यहाँ पर चेंज कर लीजिए। जैसे कि मैंने यहाँ पर डाला है content for solar panel brand. आपको सोलर पैनल ब्रांड की जगह आपका कोई भी जो भी आपकी इंडस्ट्री है वो यहाँ पर मेंशन करें, जैसे कि फाइनेंस कंपनी या फिर अगर आपकी टैक्स की कंपनी है तो आप, या फिर अकाउंटेंट है तो वो चीज़ आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। और आप क्या चीज़ें ऑफर करते हैं वो यहाँ पर <clears throat> वो यहाँ पर आप रिप्लेस कर सकते हैं। सिंपल है। उसके बाद में उसी टाइप का कंटेंट आपका यहाँ पर आ जाएगा। तो अब यहाँ पर जो कंटेंट है वो मैंने ऑलरेडी प्रिपेयर किया हुआ है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। हम यहाँ पर अगर देखेंगे तो आप यहाँ पर एक जो कंटेंट है ये मैंने ऑलरेडी प्रिपेयर किया हुआ है। दो या तीन पोस्ट का कंटेंट यहाँ पर आपको दिखाई देगा। इसी के साथ आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको कैनवा के ऊपर जाना है। अगर आपको नहीं पता कैनवा क्या है तो ऑलरेडी मैंने कैनवा के ऊपर एक डिटेल्ड ट्यूटोरियल बना रखा है, उसके लिए आप डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको लिंक मिलेगा, उस video को आप देख सकते हैं। कैनवा एक अच्छा डिजाइनिंग का टूल है। सिंपल आपको जब भी आप कैनवा के अंदर साइन अप करेंगे आपको ये होम पेज मिलेगा। सिंपल आपको डिज़ाइन बनाने के ऊपर यहाँ पर सर्च करना है, कोई डिज़ाइन बनाए। अगर आप इंग्लिश में यूज़ करें तो आपको यहाँ पर इंग्लिश में दिखाई देगा और उसके बाद में आप यहाँ पर सर्च कर सकते हैं आपको क्या बनाना है। तो यूजुअली हम इंस्टाग्राम जो पोस्ट है वो यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। ये हमारी स्क्वायर पोस्ट है, आप यहाँ पर साइज़ भी देख सकते हैं। सिंपल आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके पास में कुछ ऐसी स्क्रीन दिखाई देगी, आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर हमारा जो नेम है वो यहाँ पर मैंने डाला हुआ है। उसके बाद में आपको यहाँ पर जो लेफ़्ट साइड है उसके अंदर आपको डिज़ाइन मिलेंगे, एलिमेंट मिलेंगे, टेक्स्ट मिलेंगे, ब्रांड है, अपलोड है, ड्रा का ऑप्शन है, प्रोजेक्ट है और मोर ऐप्स आपको यहाँ पर ऐप्स के ऑप्शन के अंदर मिलेंगे, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें डिज़ाइन के ऊपर आना है। जैसे हम डिज़ाइन के ऊपर आएंगे और यहाँ पर आपको अपने बिजनेस के अराउंड सर्च करना है। जैसे कि मान लीजिए अगर मैं सोलर के लिए पोस्ट बनाना चाहता हूँ, मैं सिंपल यहाँ पर सोलर सेलेक्ट सर्च करूँगा। तो जैसे ही मैं सोलर सर्च करूँगा तो यहाँ पर काफ़ी सारी डिज़ाइनिंग की पोस्ट यहाँ पर आ जाएंगी, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। काफ़ी अच्छी अच्छी पोस्ट यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगी। सिंपल आपको उस पोस्ट, जिस भी पोस्ट को आपको यूज़ करना है, जो भी आपको टेम्पलेट यहाँ पर अच्छी लग रही है उसको आपको सिंपल क्लिक करना है और वो पोस्ट यहाँ पर आपकी आ जाएगी और उसके अंदर आप कंटेंट को अपडेट कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको सोलर के अंदर कोई भी अच्छी पोस्ट यहाँ पर दिखाई नहीं देती है तो आप कुछ और सर्च कर सकते हैं, जैसे कि हम रिपेयरिंग सर्च कर सकते हैं, आपको यहाँ पर भी दिखाई देंगी। इसी के साथ ज़रूरी नहीं कि आप इन टेम्पलेट को अपने बिजनेस के लिए कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे कि अगर हम आ, मान के चलें कि ये हमारी पोस्ट है, इसको मैं सोलर के अंदर बनाना चाहता हूँ, तो हम यहाँ पर जो भी हमारा टाइटल है, जो हेडिंग है, उसको हम यहाँ पर रिप्लेस कर देंगे और जो फोटोज़ हैं उनको हम रिप्लेस कर देंगे। जिस भी एलिमेंट को आपको एडिट करना है सिंपल उसके ऊपर क्लिक करना है और उसको आप इजीली एडिट कर सकते हैं, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। जिस भी एलिमेंट के ऊपर हम आएंगे उसी को हम एडिट कर सकते हैं। जो भी आपके, जैसे कि इसको मैं डिलीट करना चाहता हूँ तो हम यहाँ पर डिलीट का जो बटन है वो भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर यहाँ पर स्क्रीन पर भी आपको डिलीट का ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ पर दो ऑप्शन है, छवि को यानी कि फ़ोटो को हटाएं या फिर फ्रेम को हटाएं। तो हम फोटो को हटाएंगे और इसके अंदर हम सोलर की इमेज यहाँ पर डाल देंगे। तो इमेज के लिए फिर से आपको यहाँ पर स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर फोटोज़ आपको दिखाई दे जाएगी। अगर यहाँ नहीं मिलती है तो आप यहाँ पर स्क्रॉल इसको करेंगे ना तो नीचे आपको ये सारी चीज़ें यहाँ पर मिल जाएंगी। तो फोटो के अंदर मैं जाऊँगा और यहाँ पर मैं सर्च करूँगा सोलर। जैसे कि मैंने सोलर सर्च किया तो यहाँ पर जो फोटो है वो हमारी आ जाएगी। काफ़ी अलग-अलग फ़ोटो आ जाएंगी। जिस भी टाइप की आपको सर्च करनी है वो आप यहाँ पर सर्च कर सकते हैं। ये देखिए, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, अगर हम इसको लगाना चाहते हैं तो आपको इसको ड्रैग और ड्रॉप करना है। सिंपल ड्रैग एंड ड्रॉप अगर आप करेंगे तो यहाँ पर आपकी आ जाएगी। और उसके बाद में आप जो हेडिंग है उनको भी आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर करता हूँ गो सोलर लिव बेटर, और यहाँ पर हम आते हैं और यहाँ पर हम डालते हैं और यहाँ पर आप डालेंगे। अब इसका जो साइज़ है वो काफ़ी बड़ा है, तो आपको क्या करना है, इसका जो साइज़ है उसको छोटा करने के लिए आप जो ये एरो यहाँ पर आपको जो बुलेट जो गोल गोल सर्कल है इसके ऊपर आपको आना है और इनको आप एडजस्ट कर सकते हैं, या फिर जो साइज़ है उसको आप यहाँ से भी एडजस्ट कर सकते हैं, छोटा या बड़ा जो भी आपको करना है वो आप इजीली यहाँ से मेंटेन कर सकते हैं। और उसके बाद में इसको हम थोड़ा सा नीचे कर दे कर देते हैं और यहाँ पर जो हमारी हेडिंग है वो हम यहाँ पर डाल सकते हैं। बुक नाउ जो हमारा जो भी चीज़ें हैं वो हम इजीली यहाँ पर रिप्लेस कर सकते हैं। जैसे कि ज्वाइन द सोलर रिवॉल्यूशन हम यहाँ पर इस कॉपी करेंगे और यहाँ पर हम डाल देंगे, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने डाल दिया। तो ऐसे ही करके आपकी जो पोस्ट है वो अट्रैक्टिव बन जाएंगी। इसी के साथ मैं एक काम करता हूँ, इसको मैं डिलीट करता हूँ और एक नया पेज, जो भी आप अगर आप नया पेज ऐड करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर नया पेज आप ऐड कर सकते हैं। उसके बाद में हम कुछ और टेम्पलेट ट्राई करते हैं। जैसे मैं डिज़ाइन के ऊपर आऊँगा तो मैं यहाँ पर बैक कर लूँगा ताकि हमें जो प्रीवियस डिज़ाइन है वो यहाँ पर आ जाए। इसके साथ में हम हेल्थ सर्च कर सकते हैं। हेल्थ के अंदर भी काफ़ी अच्छे डिज़ाइन आपको यहाँ पर मिलेंगे। जैसे कि मान लीजिए हम यूज़ करते हैं हम इस टाइप का, जैसे कि हमारा जो है जो सबसे पहला है वो काफ़ी अच्छा है। जैसे कि इस डिज़ाइन को हम यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर हम सोलर की जो इमेज है या फिर सोलर का कोई एलिमेंट है वो हम लगा सकते हैं, आइकन है वो हम लगा सकते हैं। यहाँ पर हम आएंगे, ये देखो सारे आइकन आपको अलग-अलग दिखाई देंगे। मैंने इस आइकन को सिलेक्ट किया और मैं इस आइकन को यहाँ पर डिलीट कर दूंगा और इसकी जगह मैं क्या करूँगा, एलिमेंट के ऊपर मैं आऊँगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं एलिमेंट के ऊपर हमें यहाँ पर आना है और यहाँ पर हमें सर्च करना है सोलर, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं।
जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने सोलर सर्च किया और यहाँ पर काफ़ी सोलर की फ़ोटोज़ और जो ग्राफिक्स हैं वो यहाँ पर आ जाएंगे। तो मैं यहाँ पर फ़ोटो की बजाय मैं यहाँ पर ग्राफिक यूज़ करूँगा। इनके अंदर जो बैकग्राउंड है वो आपको यहाँ पर नहीं मिलेगा। और मैं ये वाला बैकग्राउंड, ये जो, ये वाली जो इमेज है उसको मैं यहाँ पर यूज़ कर लूँगा। इसको मैं डिलीट करता हूँ यहाँ से और इसके ऊपर मैं क्लिक करूँगा और इसको हम थोड़ा सा छोटा कर लेंगे और यहाँ पर ये देखिए, और इसका जो इसको मैं फ्लिप करके दूसरी साइड यहाँ पर कर दूँगा, ये देखिए, ताकि यहाँ पर ये इस तरफ रिफ्लेक्ट होके आए। आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसी तरीके से ये जो सारे आइकन हैं यहाँ पर इसको मैं थोड़ा सा जूम कर लूँगा और ये देखिए, और यहाँ पर हम कर देंगे, इसकी बजाय हम कर देंगे benefits of using solar power. आप यहाँ पर देख सकते हैं, इसको मैं थोड़ा सा, ये देखिए benefit of using solar power, और सोलर पावर को मैं यहाँ पर सिलेक्ट करूँगा और इसका जो कलर है इसको हम चेंज करके कोई भी कलर हम यहाँ पर कर देंगे। जैसे कि अगर हम येलो ही करना चाहते हैं तो हम सोलर पावर का जो कलर है वो ऐसा कर देंगे। और इसको हम थोड़ा सा बोल्ड या फिर हम आप फॉन्ट भी अलग-अलग डिज़ाइन आप यूज़ कर सकते हैं। जो बेनिफिट है वो हम यहाँ पर इनको रिप्लेस कर देंगे। जैसे कि हमने एक फ़ोटो के अंदर देखा था, अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो ये तो क्या है, फोर यूजेज, ये हमारे यूजेज हैं। इसी तरह आप बेनिफिट भी आप डाल सकते हैं। फिर आप उस जो ChatGPT को अगर आप यूज़ करेंगे तो यहाँ पर आप डाल सकते हैं बेनिफिट्स। अच्छी आपको प्रॉम्प्ट लिखनी है यहाँ पर, लेकिन मैं जल्दी यूज़ करने के लिए यहाँ पर सिंपल डालता हूँ benefits of using solar power. तो यहाँ पर हमारे जितने बेनिफिट हैं वो आप यहाँ पर डाल सकते हैं। जैसे कि हमें रिक्वायरमेंट है यहाँ पर सिक्स बेनिफिट की, तो हम यहाँ पर डाल देंगे six benefits. Please write six benefits of using solar power. और जैसे हम डालेंगे तो यहाँ पर जो हमारा जो ChatGPT है वो हमारा जो बेनिफिट है वो यहाँ पर हमारे आ जाएंगे। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो लोअर एनर्जी बिल है, उसका जो डेफिनेशन है वो भी यहाँ पर आ जाएगा। इसी के साथ जो यहाँ पर जो डिस्क्रिप्शन है वो थोड़ा सा बड़ा है, तो यहाँ पर आप डिफाइन कर सकते हैं कि within every point under hundred character आप कर सकते हैं। जैसे कि अगर मैं हंड्रेड या फिर हम वन फिफ्टी कैरेक्टर हम कर सकते हैं, तो ये हमारा वन फिफ्टी कैरेक्टर के अंडर इसको लिख देगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं। तो इजीली आप ChatGPT का यूज़ कर सकते हो। ये देखिए जो हमारे बिल्कुल इजी एक लाइन के अंदर आप इसको हैंड वन फिफ्टी कैरेक्टर की जगह आप इसको वन लाइन भी कर सकते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं। सिंपल हमें इसको कॉपी करना है और आपका जो डिज़ाइन है उसके अंदर आप डाल सकते हैं। फिर आप अपने तरीके से इन चीज़ों को मॉडिफाई कर सकते हैं।
इसी के साथ अगर हम डिज़ाइन के ऊपर आते हैं, दूसरा लैंग्वेज भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है यहाँ पर। जैसे कि अगर हम देखते हैं, अगर हमें हिंदी के अंदर बनाना है तो स्टार्टिंग के अंदर हमने एक डिज़ाइन देखा था, हम जब भी हम टाटा सोलर यहाँ पर मैंने सर्च किया तो ये जो है ये हिंदी के अंदर है। आपकी ऑडियंस के अकॉर्डिंग आपको लैंग्वेज सेलेक्ट करनी है और बैकग्राउंड के अंदर, जैसे कि यहाँ पर बैकग्राउंड के अंदर भी एक इमेज लगी हुई, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो ये कम्प्लीटली डिज़ाइन के ऊपर डिपेंड करता है। वहीं पर आप दूसरा ये जो आइडिया के लिए ये इमेज देख सकते हैं, बैकग्राउंड के अंदर एक इमेज लगी हुई है, उसके बाद में ऊपर एक लेयर है और सबसे ऊपर यहाँ पर लोगो लगा हुआ है, यहाँ पर did you know है। तो इसी के साथ में did you know के भी काफ़ी अच्छे यहाँ पर आपको जो टेम्पलेट हैं, जो डिज़ाइन है, वो आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। जैसे कि यहाँ पर अगर मैं सर्च करता हूँ did you know, यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छे जो टेम्पलेट हैं did you know के भी, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर मैं एक नया पेज यहाँ पर ऐड कर लेता हूँ और did you know का हमारा अगर मैं इसको यूज़ करता हूँ, जैसा कि ये है, बैकग्राउंड के अंदर यहाँ पर कोई भी इमेज नहीं है, लेकिन आप यूज़ कर सकते हैं कोई भी इमेज। फ़ोटो के ऊपर हमें जाना है और जैसे हम फ़ोटो के ऊपर जाएंगे तो यहाँ पर बैकग्राउंड के अंदर जैसे कि हम इस इमेज को यूज़ कर सकते हैं बैकग्राउंड के अंदर, जैसा कि फिर से मैं इसको हटाता हूँ और ये देखिए काफ़ी अच्छी इमेजेस आप बैकग्राउंड के अंदर यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये फिट नहीं हो रही, आपको क्या करना है, जो इसका जो हमारा स्क्वायर है ये यहाँ पर गायब हो जाता है, तो इस चीज़ का आपको ध्यान में रखना है। उन, उन चीज़ों को आप बैक भी कर सकते हो, जैसे कि अगर मैं इसको यहाँ पर आता हूँ तो ये हमारी इमेज है, स्थिति के ऊपर आप जाएंगे यानी कि पोजीशन के ऊपर आप जाएंगे और सबसे पीछे हम इसको कर देंगे। ये देखिए इसी तरीके से जो दूसरी इमेज है वो यहाँ पर काफ़ी अच्छी सेट हो जाएगी हमारी। तो इसके ऊपर हम आएंगे और इसको हम कर देंगे सबसे पीछे, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसका जो ट्रांसपेरेंसी है उसको भी हम कर देंगे, ये देखिए यहाँ पर जो ट्रांसपेरेंसी है उसको भी हम थोड़ा सा कम कर देंगे ताकि ये हमारी अच्छी दिखाई दे। या फिर इसके ऊपर आप कोई लेयर भी ऐड कर सकते हैं, जैसे कि हम एलिमेंट के ऊपर जाएंगे और कोई भी हम शेप सर्च कर लेंगे, जैसे कि यहाँ पर मैं शेप सर्च करता हूँ और यहाँ पर जो शेप है हमारी स्क्वायर शेप यहाँ पर आ जाती है और इसको हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम लगाएंगे और ये देखिए इसको मैं यहाँ पर ऐसे एडजस्ट कर देता हूँ। इसका जो कलर इसका जो कलर है वो मैं ब्लैक कर लेता हूँ और यहाँ पर थ्री डॉट्स के ऊपर आपको आना है। ट्रांसपेरेंसी को हम थोड़ा सा इसकी कम कर लेते हैं, जैसे कि यहाँ पर मैं फिफ्टी कर लेता हूँ और इसको मैं क्या करूँगा, फिर से हम पोजीशन के ऊपर यानी कि स्थिति के ऊपर जाएंगे और इसको सबसे पीछे हम कर देंगे। ये देखिए, तो इस तरीके से आप इसको एडजस्ट कर सकते हो। कलर हैं वो आप अपने अकॉर्डिंग यूज़ कर सकते हैं और भी काफ़ी सारे आपको यहाँ पर डिज़ाइन अलग-अलग तरह के मिलेंगे। तो ये कम्प्लीटली आपके ऊपर डिपेंड करता है। सबसे ज़रूरी है कि आपके पास में कंटेंट और जो आइडियाज़ हैं वो अच्छे होने चाहिए। जैसे कि अगर मैं आपको सोलर के एग्जांपल दिखाऊं, आप यहाँ पर देखें मैंने ऑलरेडी काफ़ी जो पोस्ट हैं वो सोलर के डिज़ाइन कर रखी हैं।
अगर आप यहाँ पर देखेंगे, देखिए कुछ टेस्टिमोनियल टाइप के जो पोस्ट है वो आप इजीली यहाँ पर बना सकते हो। सिर्फ आपको डिज़ाइन यानी कि डिज़ाइन के ऊपर आपको जाना है और टेम्पलेट के अंदर सर्च करना है टेस्टिमोनियल या फिर रिव्यू, और इजीली आपको उस तरह की पोस्ट यहाँ पर आ जाएंगी। ये डिज़ाइन है, आपको जो यहाँ पर शूज़ है इसकी बजाय यहाँ पर हमें जो भी आपका प्रोडक्ट या फिर सर्विस है उसका एक विजुअल रिप्रेजेंटेशन यहाँ पर आपको शो करना है। ये देखिए इसी तरह के डिज़ाइन आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी और भी डिज़ाइन मैंने यहाँ पर बना रखे हैं, अगर आप देखेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। सभी जो डिज़ाइन है वो ईज़िली आप कैनवा की हेल्प से ईज़िली आप बना सकते हैं। मैक्सिमम आपको 10 से 15 मिनट आपको लगने वाले हैं। तो मुझे उम्मीद है आपको सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। ऐसी ही हेल्पफुल वीडियोज़ के लिए आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियोज़ के अंदर, तब तक के लिए धन्यवाद।